नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhavishya Coaching श्री गंगानगर के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, major development in the field of IT की सीरीज के अंदर आज हमारी सत्रह नंबर क्लास होने जा रही है। पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य पे दोस्तों ये क्लास थोड़ी स्पेशल होने वाली है। क्या इस क्लास में रहने वाला है ये अभी आपको पता चल जाएगा। तो जो भी मेरे साथी चैनल पे नए हैं दोस्तों, चैनल को subscribe कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ भी चाहिए तो Bhavishya Coaching श्री गंगानगर के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना न भूलिएगा दोस्तों। अगर बात करें हमारे पास जो सबसे महत्वपूर्ण जो पार्ट है वो क्या है, major development in the field of IT की सीरीज के अंदर आपके जो एग्जाम में सवाल रहने वाले हैं वो आठ से दस सवाल रहने वाले हैं। इन्हीं पर आधारित एक बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं। ये हो सकता है आप में से बहुत सारे स्टूडेंट इसके बारे में जानते हों, इसी उम्मीद के साथ लेके आया हूं कि बहुत सारी बातें हो सकता है अभी तक हमें नहीं पता लगी, इसलिए ये क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो एक बार जो साथी लाइव बैठे हैं क्लास को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। आपका एग्जाम अभी तक नौ सितंबर को ही है, इसके हिसाब से आप तैयारी रखिएगा, इधर उधर की अफवाहों पर ध्यान न दीजिए। और जिस दिन एग्जाम डेट से संबंधित कोई भी अगर एक्स्ट्रा जानकारी होगी तो दोस्तों आप तक पहुंचा दी जाएगी। इसलिए एग्जाम कब है, कैसे होगा, किस तरीके से है, इन चीज़ों को आप साइड में रखकर अपना जो टारगेट है उसको ध्यान में रखते हुए तैयारी करिए दोस्तों, क्योंकि ये पल जो है वो बहुत ही नाजुक पल होते हैं। अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी होती है, इसमें अगर माइंड डाइवर्ट होता है ना तो आपको बहुत बड़ा एक नुकसान भी होता है। क्यों? क्योंकि समय जाया हो रहा है। जितने टाइम में हमें कोई दो टॉपिक पढ़ने चाहिए थे उतने टाइम में हम ये सोच रहे हैं कि एग्जाम होगा या नहीं होगा। एक पल के लिए सोचिए कि एग्जाम नौ सितंबर को ही है और नौ सितंबर को ही एग्जाम है, क्योंकि अभी तक आधिकारिक रूप से इसकी कोई भी घोषणा नहीं हुई कि एग्जाम कितनी तारीख को है या नहीं है। दोस्तों अगर ऐसी कोई जानकारी आपको मिलेगी एग्जाम के बारे में कुछ भी होगी तो वो मैं आपको बता दूंगा और आपको पता भी चल जाएगा पूरे राजस्थान में कि एग्जाम से संबंधित कोई नई जानकारी अपने को ऑफिशियली मिली है। अनऑफिशियली जो भी चीजें हैं उन पर एक बार आप ध्यान मत दीजिएगा। हाँ बिल्कुल जो भी होगा वो सबके साथ होगा। अगर एग्जाम पोस्टपोन होगा तो सबका होगा और नहीं होगा तो देखिएगा नौ सितंबर को एग्जाम होगा। लेकिन दो हज़ार अठारह के बाद अब मौका मिल रहा है दो हज़ार तेईस में, यानी कि पांच साल अगर आप वेट करना चाहें तभी आप इस चीज को समय को जाया करिएगा। अदरवाइज आपका टारगेट है suchna_sahayak, मेहनत करिएगा, ईमानदारी से लगे रहिएगा। समय बहुत कम है और ये समय कैसे निकल जाएगा आपको पता भी नहीं लगेगा। और जिस दिन एग्जाम से पहले जाओगे तो माइंड में ये रहेगा ये भी मैं रिवाइज नहीं कर पाया, ये भी मैं रिवाइज नहीं कर पाया। ऐसा दिन आपको देखने को न मिले, इसलिए आप रोजाना का अपना जो शेड्यूल है उस शेड्यूल में अच्छे तरीके से तैयारी करिए। जो भी आपका एक्स्ट्रा जो काम है, एक बार के लिए अगर आप जॉब भी कर रहे हैं, कुछ भी काम कर रहे हैं, तो आप उस चीज पर थोड़ा टाइम कम करिएगा और अपना जो पूरा का पूरा टारगेट है वो ध्यान रखिए suchna_sahayak के एग्जाम पर। दोस्तों तो बात करते हैं आज के सवाल की। आज का सवाल क्यों महत्वपूर्ण होने वाला है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए दोस्तों, आज की जो क्लास है ये क्लास नंबर सत्रह है दोस्तों, सत्रह नंबर क्लास होने जा रही है। ये आज स्पेशल क्लास है, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला सवाल है फादर ऑफ।
Cloud computing, father of है cloudcomputing. अब cloudcomputing क्या है, इसकी सर्विस क्या क्या है, इसके बारे में अपनों ने पहले भी कई बार बात की हुई है। एक सर्विस मैंने बताई थी IaaS, एक सर्विस है PaaS और एक अपने पास है SaaS। Infrastructure as a service, platform as a service, software as a service. अब अगर बात करें तो फादर ऑफ cloudcomputing की बात करें तो कौन है? अगर बात करें हमारे पास EF कोड की, तो EF कोड कौन है? ये हम कह सकते हैं father of a DBMS, father of a DBMS, या हम ये भी कह सकते हैं father of a RDBMS, father of a RDBMS, father of a RDBMS. R का अर्थ यहां क्या है? रिलेशन, और रिलेशन का अर्थ क्या होता है दोस्तों? टेबल से होता है। रिलेशन का अर्थ क्या है? टेबल से है। अगर बात करें जॉन हेनली की, तो हम कह सकते हैं father of UPS, father of a UPS. आप सब जानते हैं कंप्यूटर के साथ एक अलग से बैटरी लगाते हैं, अनइंटरप्टेबल पावर जो सप्लाई होती है उसके लिए कि अगर विद्युत का संचालन एकदम से बंद हो जाए तो हमारा कंप्यूटर बंद न हो, इसलिए कंप्यूटर के साथ यूपीएस का यूज करते हैं। तो यूपीएस की देन किसकी है दोस्तों? जॉन हेनली की है। अगर बात करें सीआर लिकलाइडर की बात करें तो ये हमारा सही जवाब है कि अगर आपसे पूछे कि cloudcomputing का जो कंसेप्ट है या फादर ऑफ cloudcomputing के रूप में किनको जाना जाता है, तो आप कह सकते हैं सी आर लिकलाइडर को जाना जाता है दोस्तों। नीचे है चार्ल्स डब्ल्यू बेचमैन, इन्होंने कौन सा मॉडल बनाया था कि डीबीएमएस के अंदर एक मॉडल है दोस्तों, कौन सा? नेटवर्क मॉडल है। कौन सा मॉडल है? नेटवर्क मॉडल की अगर बात करें तो इसके फादर कौन है? चार्ल्स डब्ल्यू बेचमैन। आरडीबीएमएस एक मॉडल है, इसके जनक है हम कह सकते हैं EF code, Edgar Frank code के नाम से जाने जाते हैं। अगर बात करें कि नेटवर्क मॉडल के जनक कौन है तो आप कह सकते हैं चार्ल्स डब्ल्यू बेचमैन है। पूछे कि cloudcomputing के जनक कौन है तो आप कह सकते हैं सी आर लिकलाइडर है। कंप्यूटर में यूपीएस के जनक कौन है तो आप कह सकते हैं जॉन हेनली है। क्या सर ये स्पेशल सवाल था? नहीं दोस्तों, अब पूरे सवाल पर अपने चलते हैं, जितने भी सवाल बनते हैं उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले अगर बात करें, एक व्यक्ति का नाम आता है रॉबर्ट बॉयस और डोनाल्ड चेम्बरलिन। इन्होंने क्या था, एक लैंग्वेज है अपने पास, कौन सी? एसक्यूएल। एसक्यूएल एक किस प्रकार की लैंग्वेज है दोस्तों? नॉन प्रोसीजरल। कौन सी लैंग्वेज है? नॉन प्रोसीजरल है। लेकिन ध्यान देना, एक एसक्यूएल आता है पीएल एसक्यूएल है, ये हमारा क्या होता है? प्रोसीजरल एसक्यूएल होता है दोस्तों, प्रोसीजरल एसक्यूएल। तो रॉबर्ट बॉयस और डोनाल्ड चेम्बरलिन ने दोनों ने मिलकर हमारे पास एक जो लैंग्वेज है जिसका नाम क्या है? एसक्यूएल। आप सब जानते हैं एसक्यूएल के अंदर कौन सा, एसक्यूएल की फुल फॉर्म क्या है? स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज है। स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज है जिसके जनक कौन है? रॉबर्ट बॉयस और डोनाल्ड चेम्बरलिन है। ग्री किल्डाल, ग्री किल्डाल की बात करें दोस्तों तो ये हम कह सकते हैं father of operating system, father of a operating system.
Father of है operating system. Father of operating system की अगर बात करें तो कौन है? ग्री किल्डाल है। अब एक बात और बात करता हूं, अगर बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की, ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो ऑपरेटिंग सिस्टम इंटरफेस के आधार पर, इंटरफेस के आधार पर पहले दो पार्ट में था, एक था सीयूआई और एक है दोस्तों जीयूआई। सीयूआई का अर्थ आप सब जानते हैं क्या होता है, character user interface, character है यूजर है इंटरफेस, कैरेक्टर यूजर है इंटरफेस। इसी सीयूआई को एक और नाम से जानते हैं सीएलआई। तो सीएलआई का अर्थ क्या होता है? Command line interface. CLI क्या है? Command line interface, command line interface. एक हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? जीयूआई। तो दो नंबर हमारे पास कौन सा है? जीयूआई। जीयूआई का अर्थ सब जानते हैं क्या होता है, graphical user interface, graphical user interface. ये तो था इंटरफेस के आधार पर ऑपरेटिंग सिस्टम दो प्रकार के। अगर अभी आपने लेटेस्ट पढ़ा हो तो दोस्तों अब हमारे पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इंटरफेस के आधार पर, सवाल पूछा जाए क्या, based on a interface, based on interface पूछा जाए तो ये हमारे पास कितने प्रकार के हैं? पांच प्रकार के हैं। सबसे पहले नंबर पे आप सब जानते हैं या तो सीयूआई बोल दो या बोल दो सीएलआई। उसके बाद दूसरा अभी पढ़ा है अपनों ने जीयूआई, ग्राफिकल यूजर। एक है वीबीआई, एक है दोस्तों टीबीआई और एक है जीबीआई। सबसे पहले अगर बात करें किसकी, जीयूआई की, तो पता चल गया ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। वीबीआई का अर्थ होता है दोस्तों voice base interface, voice base interface. TBI का अर्थ होता है दोस्तों touch base interface, touch base interface. और अगर बात करें जीबीआई तो इसका अर्थ होता है gesture base interface, gesture base interface. Gesture का अर्थ होता है मोशन से। गेस्चर का अर्थ क्या है? मोशन से। देखिए पहले ऑपरेटिंग सिस्टम इंटरफेस के आधार पर दो ही प्रकार के थे, एक था सीयूआई, एक क्या है जीआई। सीयूआई की बात करें तो डोस हमारा क्या है, एक सीयूआई है। विंडोज की बात करें जीयूआई है, एंड्रॉइड की बात करें, आईओएस की बात करें, मैक की बात करें, लाइनक्स की बात करें, बोस की बात करें, भारोएस की बात करें, ये सारे के सारे कौन से हैं, जीयूआई आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब अगर इंटरफेस के आधार पर बात करें तो ये पांच प्रकार के होंगे, यानी कि एंड्रॉइड फोन की बात करें, एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें वॉइस के माध्यम से भी तो आप इंटरफेस कर रहे हो, टच के माध्यम से भी तो इंटरफेस कर रहे हो। गेस्चर का माध्यम क्या होता है, गेस्चर बेस क्या होता है, इस चीज को समझिएगा थोड़ा। जैसे मान लो आपका फोन है, इस पोजीशन से इस पोजीशन में करते हो तो आपकी स्क्रीन रोटेट होती है। कोई आप गेम खेल रहे हो तो इस तरीके से फोन को रोटेट करते हो, ये हमारे क्या हो सकते हैं, गेस्चर हो सकते हैं। एक क्या होता है, आई राइजिंग जो लॉक लगाते हो वो भी किस पर काम करते हैं दोस्तों, गेस्चर यानी कि मोशन पर काम करते हैं। तो अब आप ऑपरेटिंग सिस्टम इंटरफेस के आधार पर पूछे तो कितने प्रकार के हो गए, पांच प्रकार के, C U I, G U I, V B I, T B I, G B I. V B I voice base, T B I touch base और जीबीआई क्या है दोस्तों, गेस्चर बेस है। तो वापस आते हैं अपने पार्ट में। तो ग्री किल्डाल कौन है, फादर ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम है। ग्री किल्डाल कौन है, फादर ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। अगर बात करें रॉबर्ट मैटकेफे की, मैटकेफे की अगर बात करें, रॉबर्ट मैटकेफे की बात करें तो ये हमारे पास क्या है दोस्तों, फादर ऑफ है, father of Ethernet, father of है इथरनेट है। फादर ऑफ इथरनेट की बात करें तो कौन है, रॉबर्ट मेटकेफे। इथरनेट का आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड होता है दोस्तों 802.3, 802.3। थोड़ी बात मैं इस इथरनेट पे कर देता हूं क्योंकि इस पे इथरनेट पे भी सवाल पूछे जाते हैं। अगर बात करें किसकी, इथरनेट की, ये इथरनेट हमारे पास है, इसका जो आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड है वो कितना है, 802.3 है। इसकी हमारे पास है ना चार जनरेशन है। सबसे पहले जनरेशन का जो इथरनेट था उसका नाम था स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड है इथरनेट। दूसरा अपने पास जो इथरनेट है वो है फास्ट इथरनेट, फास्ट इथरनेट। तीसरा अपने पास आता है गीगाबिट इथरनेट, ये 2013 में सवाल पूछा गया था, गीगाबिट इथरनेट। और एक है अपने पास 10 गीगाबिट इथरनेट, गीगाबिट इथरनेट। और आने वाले समय में 40 गीगाबिट का भी आपको देखने को मिलेगा, 40 गीगाबिट इथरनेट, 40 गीगाबिट है। अब अगर बात करें सबसे पहले जो 10 गीगाबिट इथरनेट है, इसकी जो स्पीड होती है ये होती है 10 एमबीपीएस, इसकी स्पीड होती है 100 एमबीपीएस। कितनी है, 100 एमबीपीएस। एमबीपीएस का मतलब मेगाबिट्स पर सेकंड। गीगाबिट की अगर बात करें तो इसकी होती है 1 जीबीपीएस बोल दो, चाहे 1000 एमबीपीएस बोल दो। इसकी स्पीड होती है वो 10 जीबीपीएस होती है, और या फिर आप बोल दो 10,000 एमबीपीएस, एक ही बात है। क्लियर होगी बात। इस स्टैंडर्ड इथरनेट का आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड कितना है, 802.3, यानी कि इथरनेट का पूछे तो भी 802.3, और इथरनेट की पहली जो जनरेशन थी वो कौन सी है, 8 स्टैंडर्ड, और उसका भी आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड कितना है, 802.3। फास्ट इथरनेट का आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड है 802.3 U, U fast, fast U. Gigabit Ethernet की बात करें तो इसका आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड है 802.3 जेड है, G Z, G giga G Z याद रख सकते हो। और इधर अगर बात करें तो 10 गीगाबिट की अगर बात करें तो इसका आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड है दोस्तों 802.3 ए और ई, 3 ए ई। और याद रखने के लिए आपको मैं बता देता हूं, ये जो प्रोजेक्ट है 802, प्रोजेक्ट है जो 802, ये सन 1985 में स्टार्ट हुआ था। एक मैंने आपको बताया था टॉप 500 जो सुपर कंप्यूटर के बारे में लिस्ट जारी करता है, ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था दोस्तों सन उन्नीस सौ तिरानवे में। तो सन उन्नीस सौ तिरानवे में और 802 प्रोजेक्ट है, ये कब शुरू हुआ था? 1985 में। अगर बात करें इस ईथरनेट के जनक कौन है तो आप बता देना रॉबर्ट मेटकेफे। सवाल पे आते हैं अपनी, देखिएगा हमारे पास क्या था, रॉबर्ट मेटकेफे। रॉबर्ट मेटकेफे कौन है? Father of Ethernet. अकेले नहीं थे, इनके साथ ही एक और थे जिनका नाम क्या है दोस्तों, डेविड बॉग्स है। तो ये भी हमारे पास क्या है, फादर ऑफ ईथरनेट है, फादर ऑफ ईथरनेट है। तो अगर आपसे फादर ऑफ ईथरनेट पूछे तो कौन है? रॉबर्ट मेटकेफे और डेविड बॉग्स, इन दोनों ने मिलकर क्या बनाया था, हमारे पास ईथरनेट दिया था। अगर बात करें ईथरनेट की तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा ईथरनेट को कहां पर बनाया गया था, किस कंपनी द्वारा बनाया गया था। अगर ये पूछे तो आप मेन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। alanturing की बात करें दोस्तों, alanturing सब जानते हैं कौन है, father of a, father of a computer science, father of a computer science. charlesbabbage की अगर बात करें तो आप सब जानते हैं father of computer, father of a computer. अगर जॉन मैकार्थी की अगर बात करें तो आप सब जानते हैं father of AI, father of AI, artificial intelligence के जनक कौन है? John McCarthy. आगे बात करते हैं राज रेड्डी, कौन है Raj Reddy? Father of AI, father of AI. अगर पूछे father of AI in India, India के अंदर है एआई के जनक किनको माना गया है? राज रेड्डी। विजय पेंडुरंग भटकर की अगर बात करें तो आप कह सकते हैं father of a, father of a super computer, father of a super computer, father of super computer in India. India के अंदर सुपर कंप्यूटर के जनक किनको माना गया है? विजय पेंडुरंग भटकर को। अजय भट्ट की अगर बात करें तो यह है father of USB, father of है यूएसबी। यूएसबी का अर्थ क्या होता है? Universal serial bus. सेमूर करे की अगर बात करें तो सेमूर करे कौन है दोस्तों, तो आप बता देना father of a super computer, father of a super computer. दो सवाल आगे, एक तो पूछा है फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर तो कौन है? सेमूर करे है। भारत में सुपर कंप्यूटर के जनक कौन है? विजय पेंडुरंग भटकर है। सेमूर करे अकेले नहीं थे, इनके साथ एक कौन है? बोरिस बाबायन। तो ये भी कौन है? फादर ऑफ है सुपर कंप्यूटर, फादर ऑफ है सुपर कंप्यूटर है, फादर ऑफ है सुपर कंप्यूटर है। उसके बाद अगर बात करें रे टॉमलिंसन की तो हम कह सकते हैं father of a Father of email. Email किसने बनाया था? रे टॉमलिंसन से। और एक अपने पास एट द रेट जो सिंबल है ये भी किसने बनाया था? रे टॉमलिंसन ने बनाया था। विक हयास की बात करें दोस्तों तो ये कौन है? Father of है वाईफाई, फादर ऑफ है वाईफाई। हेराल्ड हयास की बात करें तो आप कह सकते हो फादर ऑफ है लाईफाई, फादर ऑफ है लाईफाई। दोस्तों ये वाईफाई लाईफाई की जो बातें हैं ये मैंने एक क्लास में स्टार्टिंग की अगर चैनल पर जाकर देखेंगे तो वहां भी मैंने इनके डिफरेंस भी बताए हुए हैं। लाईफाई क्या है, वाईफाई क्या है, बहुत अच्छे सवाल है। जो लाईफाई वाला है इस पे बहुत बार सवाल पूछे गए हैं, ठीक है। वीएलसी पे काम करता है, विजुअल लाइट कम्युनिकेशन पे काम करता है। हमारे पास कौन सा? लाईफाई। लाईफाई की फुल फॉर्म होती है लाइट फिडेलिटी और वाईफाई की फुल फॉर्म होती है वायरलेस फिडेलिटी है। अब अगर आगे बात करें तो हमारे पास नाम आता है जाप हार्टसन। जाप हार्टसन की अगर बात करें तो आप सब जानते हैं कौन है, father of Bluetooth, father of Bluetooth है। राडिया जॉय पर्लमैन ने मदर ऑफ इंटरनेट के नाम से जाना जाता है, mother of internet, mother of internet. ये मैंने कई बार बताया हुआ है, father of internet, father of internet. Father of internet की अगर बात करें तो आप सब जानते हैं कौन है दोस्तों, father of internet Vint Cerf है, विंट सर्फ है, father of internet Vint Cerf है। टिम क्रैनमर की अगर बात करें तो फादर ऑफ अबेकस है, फादर ऑफ अबेकस है। अबेकस का जापानी नेम क्या है? सारोबान है। और चाइना के लोग क्या कहते हैं? स्वान पान कहते हैं। क्या कहते हैं? चाइना के लोग तो स्वान पान कहते हैं, जापान के लोग की अगर बात करें तो जापानी नेम क्या है? सारोबान है। अबेकस का आविष्कार किसने किया? टिम क्रेनमर ने। डेनिस रिची की अगर बात करें तो इन्होंने कौन सी लैंग्वेज बनाई थी? सी लैंग्वेज बनाई है डेनिस रिची ने, डेनिस रिची, डेनिस रिची ने। अब अगर बात करें आगे हमारे पास पार्ट आता है किसका? जॉन बेकस ने। जॉन बेकस की अगर बात करें तो कौन सी भाषा है? Father of Fortran, father of Fortran. Fortran की फुल फॉर्म क्या होती है? फॉर्मूला ट्रांसलेशन, वैज्ञानिकों की लैंग्वेज है। फोर्ट्रेन की अगर बात करें तो सबसे पहली हाई लेवल लैंग्वेज है, सबसे पहली हाई लेवल लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है। कौन सी? फोर्ट्रेन है। जॉन जी केमिनी और थॉमस ई कर्टज की बात करें तो ये है father of father of basic language, father of basic, basic language है, beginner all purpose symbolic instructions code. इसके जो जनक है वो कौन है? जॉन जी केमिनी है और थॉमस ई कर्टज है, थॉमस ई कर्टज है। कैथलीन बूथ की अगर बात करें तो आप बता देना फादर ऑफ है, कैथलीन बूथ की अगर बात करें तो कौन है? Father of assembly language, Father of है असेंबली लैंग्वेज कौन है? कैथलीन बूथ है। टिम पैटरसन की बात करें तो फादर ऑफ डोस है, फादर ऑफ है डोस। डोस किसने बनाया है तो आप बता देना, मूल रूप से जो डोस बनाया था वो किसने बनाया था? टिम पैटरसन ने। अगर बात करें तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का डोस है तो वो एमएस डोस कहलाता है, एप्पल कंपनी का डोस है वो एप्पल डोस के नाम से जाना जाता है। लेकिन मूल रूप से जो डोस बनाया वो किसने बनाया है? टिम पैटरसन ने। डोस की फुल फॉर्म आप सब जानते हैं दोस्तों, क्या होता है? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या होता है? Disk operating system. डोस का अर्थ क्या है? Disk operating system. नेक्स्ट बात करते हैं जार्ने स्ट्रोस्ट्रप की बात करें, इसमें बी साइलेंट रहता है, वैसे बोलते हैं जार्ने स्ट्रोस्ट्रप, आप जो भी बोले किसी भी तरीके से। सी प्लस प्लस की बात करें, father of C plus plus, father of है सी प्लस प्लस की बात करें तो कौन है? जार्ने स्ट्रोस्ट्रप। जेम्स गोसलिंग की अगर बात करें तो फादर ऑफ जावा है, फादर ऑफ है Java language, father of है जावा लैंग्वेज की अगर बात करें तो कौन है? जेम्स गोसलिंग। आप कमेंट करके बताइएगा अगर जेम्स गोसलिंग ऑप्शन में नया हो तो फादर ऑफ जावा कौन लगा सकते हैं, या जावा किसने बनाया था? तो आप सब जानते हैं सन माइक्रो सिस्टम ने बनाया था क्या? जावा। गुग्लिएलो मार्कोनी की अगर बात करें तो ये है फादर ऑफ है, फादर ऑफ है radio wave, father of है रेडियो वेव। आपने टॉपिक पढ़ा होगा एक गाइडेड मीडिया और अनगाइडेड मीडिया, वहां पर जिक्र हुआ होगा किसका? रेडियो वेब। तो फादर ऑफ रेडियो वेब कौन है? गुग्लिएल्मो मार्कोनी है। नरिंदर सिंह कापानी की अगर बात करें तो ये है father of father of optical fibre cable, optical fibre cable कौन है? नरिंदर सिंह कापानी। नेक्स्ट बात करते हैं ओलिवर हेवीसाइड की बात करें तो आप कह सकते हैं father of a father of a coaxial cable, father of a coaxial cable. Coaxial cable पर लगाए जाने वाला जेक होता है वो कौन सा होता है? बीएनसी होता है। कौन सा होता है? बीएनसी। और अगर बात करें ऑप्टिकल फाइबर केबल पर जेक कौन कौन सा लगाया जाता है? एक तो लगाया जाता है एससी जेक होता है, एक होता है M T R J, M T R J और एक होता है एस टी जेक होता है। एस टी का मतलब स्ट्रेट टिप होता है, एस सी का मतलब सब्सक्राइबर चैनल होता है, एम टी आर जे का मतलब होता है मैकेनिकल ट्रांसफर रजिस्टर्ड जेक लगाया जाता है। ये कौन सी केबल पर? ऑप्टिकल फाइबर केबल पर जेक लगाया जाता है। और अगर बात करें कोएक्सियल केबल पर कौन सा जेक लगाया जाता है? बीएनसी। अलेक्जेंडर ग्राम बेल की बात करें तो ये जो फादर है वो कौन सी केबल के हैं? ट्विस्टेड पेयर केबल किसने बनाई है? अलेक्जेंडर ग्राम बेल में। और इस केबल पर भी एक जैक लगाया जाता है दोस्तों, वो कौन सा होता है? R J forty five. R J का अर्थ यहां पर क्या है? रजिस्टर्ड जैक है। आर जे का अर्थ क्या है? रजिस्टर्ड जैक है। आर जे फोर्टी फाइव और आर जे की फुल फॉर्म क्या है? रजिस्टर्ड जैक। बीएनसी का अर्थ होता है बियॉन्ड नील काउंसिल मैन होता है, बियॉन्ड नील काउंसिल मैन। पार्ची स्पेंसर की बात करें या रॉबर्ट एन हॉल की बात करें तो इन्होंने दी थी microwave, father of a microwave, father of a microwave.
फादर ऑफ है माइक्रोवेव। विलियम हर्शल की अगर बात करें तो father of infrared rays, father of है I R infrared rays है विलियम हर्शल है दोस्तों। अब वापस देखिएगा, ओलिवर हेवीसाइड की बात करें, अलेक्जेंडर की बात करें, पार्ची स्पेंसर की बात करें। अब ये क्लासेज पता है कंप्यूटर अनुदेशक के जैसे बैच में थे या कोई भी किसी बैच में बताते हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट ये बोल देते हैं कि सर ऐसे भी सवाल पूछे जा सकते हैं क्या। अगर आप कोई भी पेपर उठा के देखिएगा अधीनस्थ बोर्ड के जब से शुरुआत हुई है, हर एक पेपर में एक न एक जो पार्ट होता है वो जनक से पूछा जाता है। कंप्यूटर अनुदेशक की बात करें तो उसमें एआई का जनक पूछा गया है, फेसबुक के जनक की बात की गई है, गूगल के जनक की बात की गई है। इसलिए अब आप पढ़ते हो इतने सारे जनक और आपको मिलना है एक सवाल वहां पर, तो ऐसा थोड़ी होगा कि पचास जनक पढ़ लिए तो पचास के पचास सवाल नहीं आए। देखिए कोई भी सवाल की अगर बात करें तो किसी भी टॉपिक से कैसा भी सवाल पूछा जा सकता है। इसका मतलब होता है कंपटीशन की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो। ये जो सवाल अभी अपनों ने बात की है, हर एक पेपर में एक आधा एक आधा सवाल आपको इनमें से देखने को मिलेगा, इसलिए हर एक चीज को आप ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। कंप्यूटर साइंस के जनक पूछे तो alanturing है, कंप्यूटर के जनक पूछे तो charlesbabbage है दोस्तों। यहां तक हो गया। उसके बाद छोटी सी बात करें कि क्लाउड की सर्विस तो तीन प्रकार की है, आई ए एस, पी ए एस और एस ए एस। क्लाउड होते कितने प्रकार के हैं? तीन चार प्रकार के। एक पब्लिक क्लाउड होता है, एक प्राइवेट होता है, एक हाइब्रिड होता है और एक क्या होता है कम्युनिटी क्लाउड बोल दो या इसको मल्टी क्लाउड के नाम से जाना जाता है। ये सवाल भी इंपॉर्टेंट है। क्लाउड कितने प्रकार के हैं? चार प्रकार के, पब्लिक है, प्राइवेट है, हाइब्रिड है, मल्टी क्लाउड या कम्युनिटी क्लाउड है। अब एक छोटी सी जानकारी कि जिन साथियों के पास suchna_sahayak की मेरी पुस्तक है थ्योरी वाली, उस थ्योरी वाली में एक टॉपिक दिया हुआ है new techniques of IT, major development of IT. इस टॉपिक को दोस्तों अगर आपके पास बुक है तो आप इस चीज को अच्छे तरीके से पढ़िएगा। अगर आपके पास बुक नहीं है दोस्तों तो ये जो टॉपिक है इस टॉपिक को मैं bhavishya_coaching एप्लीकेशन के अंदर एक पीडीएफ डाल दूंगा। आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे और सिलेबस वाले आइकन पर जाकर देखेंगे तो वहां आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। ये पीडीएफ कल शाम तक एप्लीकेशन पे अपलोड हो जाएगी। आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां से भी कौन से टॉपिक की बात कर रहा हूं, केवल और केवल major development in the field of IT का किताब के अंदर टॉपिक है। मैं ये नहीं कहता कि आप दो दिन चार दिन के लिए आप मार्केट से बुक परचेज करें। क्यों? क्योंकि अगर आप बुक परचेज करेंगे और आपके पास पहले से बुक नहीं है तो पढ़ेंगे तो उसमें आपका बहुत सारा टाइम भी जाया होगा और बहुत सारी चीजें आपको डिस्टर्ब भी करेगी। क्यों करेगी? क्योंकि आपको लगेगा कि सर इस चीज में हमने ये पढ़ा था, ये हमें पहले पता नहीं था, कैसे आएंगे, कुछ भी नहीं है। ये जो टॉपिक मैं बता रहा हूँ इस टॉपिक की पीडीएफ आपको bhavishya_coaching जो एप्लीकेशन है इस पे आपको मिल जाएगी। आप एप्लीकेशन का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। कल शाम तक ये पीडीएफ आपको वहां पर मिल जाएगी। सिलेबस सुनाने वाले स्लैब पे जाके देखेंगे तो वहां पर ये पीडीएफ मिल जाएगी, major development in the field of IT वाला।
क्या करना है आपने, इसमें जितने भी पॉइंट्स दिए हुए हैं उन पॉइंट्स को ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, अच्छे तरीके से पढ़कर जाइएगा, आपको कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को इसमें मिलेगी। क्लियर होगी बात? तो जो भी मेरे साथी चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर लेना। आज की जो क्लास अपनों ने लगाई है, इस क्लास में अगर आपको कोई और भी जितने स्टूडेंट मेरे से पढ़े हुए हैं ऑफलाइन, उनको तो ये सारी चीज़ें याद भी होगी। हर एक फादर्स की बात करें या जनक की बात करें या कंपनी की स्थापना की बात करें, संस्थापक की बात करें, हेड ऑफिस की बात करें। 2018 में पूछा गया था कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का हेड ऑफिस कहाँ है, ठीक है। उस टाइम से अपने जो भी कंपनी की बात करें तो उसकी स्थापना कब हुई, संस्थापक कौन है, उस कंपनी के सीईओ कौन है। वैसे ही कोई भी अगर हार्डवेयर आप उठाते हैं तो उसको बनाया किसने था, किस कंपनी ने बनाया था, किसका इसको बनाने में योगदान था, ये चीज़ें भी दोस्तों आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। cloudcomputing के जनक की अगर बात करें तो ये इंपॉर्टेंट सवाल था, इस पे मैंने ये सवाल लिया तो मैंने कहा सारे ऑप्शन इसके साथ रखकर आपको पूरे पार्ट में दिए जाएं ताकि आप बेहतर तरीके से इस क्लास को लगा सकें। आज की क्लास है, आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। वैसे तो आप रोजाना शेयर करते हैं, आज आपके लिए स्पेशल मैं लेके आया हूँ। आज मुझे भी पता लगना चाहिए कि इस क्लास के बाद आप सबने इस पूरे सिस्टम के अंदर सहयोग किया और आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। तैयारी में लगे रहो, ये मत सोचना दोस्तों कि एग्जाम 9 सितंबर को या आगे पीछे हो, कुछ भी हो, 9 सितंबर के हिसाब से तैयारी कर लो। कुछ नहीं है, समय निकल जाएगा सोचने सोचने में और ये तय करने में कि क्या पढ़ूँ, कहाँ से पढ़ूँ, कैसे पढ़ूँ। जो भी सामने है टॉपिक वाइज, शेड्यूल वाइज पढ़ते रहिएगा, क्योंकि ये जो चांस अपने पास है, ये मौका अपने पास है, ऐसे बार बार नहीं मिलते। इसलिए पूरी मेहनत के साथ, शिद्दत के साथ, ईमानदारी के साथ लगे रहिएगा। क्या परेशानी आ सकती है पेपर में, किस तरीके का पेपर होगा, ये सबके लिए एक चुनौती है दोस्तों, और इससे घबराना नहीं है। अपने सिस्टम को मजबूत रखिएगा, अपने आप पर विश्वास रखिएगा। अब ये जो मोमेंट होता है, इसमें किसी ने पूछ लिया कि इस सवाल का जवाब बता दो, आपको नहीं आया तो आपको टेंशन, पता नहीं कैसे है इसने जो पूछा है, ऐसा कुछ भी सोचने की आवश्यकता नहीं है। भरोसा खुद पे होगा तो हर एक मुश्किल से मुश्किल जो घड़ी है उसको फेस कर जाओगे, और विश्वास खुद पे नहीं है तो दोस्तों एक छोटी से छोटी परेशानी भी आपको हरा सकती है। इसलिए खुद पर विश्वास रखिए, 9 सितंबर के हिसाब से तैयारी करिए। और जो IT वाली जो पीडीएफ है वो मैं आपको इसमें डाल दूंगा एप्लीकेशन में, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। एप्लीकेशन का लिंक और टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी Bhavishya Coaching जो भी जो वीडियो चल रहा है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो मिलते हैं इसी तरीके की एक बेहतरीन क्लास के साथ, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, भारत माता की जय।